आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question में दिए गए ऑप्शंस को देखकर हमें बताना है कि इनमें से किसके लिए हम Ex situ conservation की टर्म अप्लाई कर सकते हैं। अब ये तो हम जानते ही हैं कि हमारी अर्थ पे और स्पेशली हमारे इंडिया में बहुत ही ज़्यादा रिच BODIVERSITY है, या हम कह सकते हैं कि स्पीशीज़ रिचनेस का लेवल बहुत ही हाई है। अलग-अलग तरह की प्लांट्स और एनिमल्स की वैरायटीज़ हमें देखने को मिलती है, मगर पिछले कुछ समय में हम देख रहे हैं कि इस BODIVERSITY में तेज़ी से लॉस हो रहा है ह्यूमन एक्टिविटीज़ की वजह से, और कई सारी स्पीशीज़ ऐसी हैं जो कि आने वाले समय में अर्थ से डिसअपियर होने का या एक्सटिंक्शन का थ्रेट फेस कर सकती हैं। तो ऐसे में इस एक्सटिंक्शन को रोकने के लिए, इसके रेट को कम करने के लिए या अपनी BODIVERSITY की CONSERVATION करने के लिए हमें कुछ स्टेप्स उठाने पड़ते हैं। और मेनली दो तरह की अप्रोच BODIVERSITY की CONSERVATION के लिए हम ले सकते हैं। एक होती है Ex situ और एक होती है In situ conservation। तो In situ conservation में क्या होता है कि इसमें जिसको भी हम प्रोटेक्ट करना चाहते हैं, प्लांट या एनिमल को, उसको हम उसके नेचुरल हैबिटेट से बाहर नहीं निकालते, बल्कि इसके पूरे हैबिटेट को ही हम प्रोटेक्शन दे देते हैं। तो यानी एक नेचुरल इकोसिस्टम के अंदर प्रिस्टीन स्टेट में, नेचुरल स्टेट में हम प्रिजर्व करते हैं यहाँ पर प्लांट्स और एनिमल्स को। जबकि Ex situ conservation में हम इनके नेचुरल हैबिटेट से निकाल कर इनको अपनी ऑब्जर्वेशन के अंडर ह्यूमन केयर में रखते हैं। तो अगर अपने ऑप्शंस को देखें, सबसे पहले दिया है बायोस्फीयर रिजर्व। तो बायोस्फीयर रिजर्व क्या है? एक तरह का ऐसा फॉरेस्टेड एरिया होता है जिसको गवर्नमेंट ने अपनी अपनी तरफ से लीगल प्रोटेक्शन दे रखी है। तो ये तो इन सिटू का ही एग्जाम्पल हो गया, क्योंकि यहाँ पर पूरे जंगल को हम प्रोटेक्ट कर रहे हैं, जिस जानवर को हम बचाना चाहते हैं उसको जंगल से निकाल कर अपनी केयर में नहीं रख रहे। तो ऐसे में बायोस्फीयर रिजर्व इन सिटू हो गया। उसी तरह से वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी इन सिटू CONSERVATION होता है और प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट भी इन सिटू के अंडर ही आ जाएगा। यहाँ पर ऑप्शन डी हमारा Ex situ का एग्जाम्पल है। जूलॉजिकल पार्क के अंदर किसी एंडेंजर्ड स्पीशीज की अगर हम ब्रीडिंग कर रहे हैं, यानी जू में अगर कैप्टिविटी में एनिमल्स को ब्रीड कर रहे हैं, तो इसे हम Ex situ conservation कहेंगे, क्योंकि जू का मतलब है कि हम अपनी केयर के अंडर उन्हें रख रहे हैं, उनके नेचुरल हैबिटेट जैसी कुछ कुछ कंडीशंस क्रिएट करने की कोशिश करते हैं, लेकिन नेचुरल हैबिटेट रियल में होता नहीं है। तो यहाँ पे ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। और ऐसा नहीं कहा जा सकता कि Ex situ conservation ज़्यादा अच्छी है या इन सिटू, क्योंकि सपोज किसी की पॉपुलेशन बहुत ही डिक्लाइन हो गई, गिने चुने इंडिविजुअल्स रह गए किसी एनिमल के, तो उसको अगर हम इन सिटू CONSERVATION करना चाहें, जंगल के अंदर छोड़ दें, तो जंगल में तो अलग-अलग तरह की इंटरेक्शंस हो सकती हैं एनिमल्स के बीच में, प्रे होते हैं, प्रेडेटर होते हैं। तो सपोज हमारे पास दो तीन इंडिविजुअल बचे हैं, बहुत कम इंडिविजुअल बचे हैं, और इनमें से भी एक आध नेचुरल हैबिटेट में रहते हुए किसी ना किसी वजह से लॉस्ट हो जाए तो ये हम अफोर्ड नहीं कर सकते। इसीलिए बहुत ही कम जब रह जाती है किसी की पॉपुलेशन तो हम उसे निकाल के अपने केयर में ले आते हैं और उसकी ब्रीडिंग करते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन डी हमारा सही आंसर है, जू Ex situ conservation का सही एग्जाम्पल है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।